Hello everyone, welcome back scorewithdeepti. आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 5 exercise 13.2। तो क्या है इस क्वेश्चन में? A vessel is in the form of an inverted cone. Vessel means बर्तन। बर्तन जो है किस फॉर्म में है? उल्टे कोन की फॉर्म में है। जैसे कि आप डायग्राम में यहाँ देख रहे हो, यहाँ एक उल्टा कोन बना रखा है। Its height is 8 centimetre and the radius of its top which is open is 5 centimetre. इसकी हाइट, हाइट कितनी है? 8 सेंटीमीटर है। इस कोन की हाइट 8 सेंटीमीटर है। And radius of its top which is open, जो इसका टॉप है बर्तन का जो ओपन है, इसका रेडियस कितना है? 5 सेंटीमीटर। ये हमें गिवन है 5 centimetre. It is filled with water up to the brim. इस बर्तन को ऊपर तक पानी से भरा गया है। When lead shot, each of which is a sphere of the radius 0.5 centimeter are dropped into the vessel. 1/4 of the water flows out. Lead shot, lead shot जो स्फीयर की फॉर्म में है, किसकी फॉर्म में? स्फीयर की फॉर्म में है, जिसका रेडियस क्या है? 0.5 सेंटीमीटर है। इन लीड शॉट का रेडियस 0.5 सेंटीमीटर है। जब इसमें लीड शॉट डाले जाते हैं, जो पानी इस वेजल के अंदर है उसका 1/4 पानी, 1/4 ऑफ द वाटर फ्लोज आउट, पानी बाहर आ जाता है। ये जो पानी है ये कितना है? इस पूरे बर्तन का 1/4 है। Find the number of lead shots dropped in the vessel. हमें ये फाइंड आउट करना है कि इस वेजल के अंदर कितने लीड शॉट्स डाले गए हैं। जैसे घर पर हम कोई बकेट उसमें पानी से भरी होती है, उसमें कुछ हम डालते हैं तो पानी बाहर आता है, तो वही इस क्वेश्चन में कहा गया है। तो ये इस क्वेश्चन का डायग्राम है। तो नेक्स्ट आगे इस क्वेश्चन को और क्लियर कर लेते हैं। जैसे कि ये बॉक्स है, ठीक, सपोज कि ये पूरा पानी से भरा हुआ है, ठीक, तो जब इसमें हम कुछ डालेंगे, जैसे कि हमने इसमें कुछ डा-, ये डाला, ठीक है, तो पानी क्या है बाहर आएगा। और पानी कितना बाहर आएगा? जितना इसका वॉल्यूम होगा, जितना इसका वॉल्यूम होगा उतना पानी बाहर आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन में जैसे कि लीड शॉट डाले गए हैं, छोटी-छोटी गोलियां डाली गई हैं। अब कितनी गोलियां डाली गई हैं ये हमें फाइंड आउट करना है। अब ये जो गोलियां हैं, सपोज ये गोलियां हैं, ठीक है, जो डाली हैं बर्तन के अंदर, इनका वॉल्यूम किसके इक्वल होगा? जो पानी बाहर आया उसके वॉल्यूम के इक्वल होगा, ठीक। अब नेक्स्ट इसमें हम लेट कर लेते हैं कि हमने लीड शॉट कितनी डाली है, एक्स लीड शॉट डाली है। ये लीड शॉट कितनी है? एक्स लीड शॉट।
अब next volume of water flows out, volume of water flows out किसके इक्वल है? जो टोटल पानी है उसका वन फोर्थ पानी बाहर आया है, वन फोर्थ पानी जो है बाहर गिरा है, और जितना इस पानी का वॉल्यूम है उसके इक्वल ही इन लीड शॉट का वॉल्यूम होगा, क्योंकि जितने लीड शॉट डाले गए हैं उतना ही पानी बाहर आया है, ठीक है ना। तो volume of water flows out, water flows out किसके इक्वल होगा? Volume of number of lead shot, जितने लीड शॉट डाले गए हैं उनके वॉल्यूम के इक्वल होगा। तो इसको फर्स्ट हम लैंग्वेज में लिख लेते हैं। Volume of water flows out, water flows out ये किसके इक्वल है? मीन्स जो है पानी बाहर गिरा है इसका वॉल्यूम किसके इक्वल होगा? Volume of number of lead shot, volume of number of lead shot, ठीक। अब volume of water flows out, कितना पानी बाहर आया है इस पूरे कोन का वन फोर्थ, तो वन फोर्थ इसका हम पुट कर देंगे इसके प्लेस पे, one fourth into volume of cone, total cone का, कोन में जितना पानी है उसका वन फोर्थ पानी बाहर आया है। तो volume of water flows out किसके इक्वल आ गया? One fourth of volume of cone equal to volume of number of lead shot. अब नंबर ऑफ लीड शॉट कितने हैं? X, X into volume of one lead shot, lead shot, ठीक। अब नेक्स्ट इसमें फॉर्मूलाज पुट कर देंगे। One fourth volume of cone, इसका क्या फॉर्मूला है? One upon three pi R square H. यहाँ पर मैंने आर कैपिटल लिया है, कोन के लिए हम कैपिटल आर का यूज करेंगे और इस लीड शॉट के लिए हम स्मॉल आर का यूज कर लेंगे। Clear. Next number of lead shot हमने एक्स लिए हैं, X into volume of one lead shot. अब वन लीड शॉट वो किस शेप में है? स्फेयर की शेप में है, ठीक। तो स्फेयर का क्या वॉल्यूम है? Volume of sphere equal to four by three pi R cube. Next values put कर देंगे, one by four into one by three, pi को एज इट इज लिख देंगे, आर स्क्वेयर, आर की वैल्यू क्या है? फाइव, का होल स्क्वायर, हाइट यहाँ पर कोन की बात हो रही है तो कोन की हाइट है 8 equal to x into four by three pi r cube. R cube यहाँ पर ये स्फेयर के लिए लगा है, लीड शॉट इनका रेडियस क्या है 0.5, 0.5 का होल क्यूब। पाई जो है कैंसिल हो जाएगी। तो नेक्स्ट इसको सोल्व कर लेते हैं। One by twelve, one by four को वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई किया, वन बाई ट्वेल्व, फाइव को टू टाइम लिख देंगे, five into five into eight equal to x four by three, decimal हटाएंगे फाइव बाई टेन और इसको थ्री टाइम्स भी लिख देंगे, five by ten, five by ten. Next इसको कट कर देंगे, फाइव टू ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, फाइव टू ज़ा टेन, टू से टू कट गया, फाइव टू ज़ा टेन। और लेफ्ट साइड पे फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा fifty, fifty multi divide by three equal to x into one by six. Next इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, fifty over three into six equal to x, three two ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन। तो एक्स की वैल्यू सोल्व करके आ गई हंड्रेड। एक्स यहाँ पर हमने क्या लेट किया था, लीड शॉट, तो नंबर ऑफ लीड शॉट कितने आ गए, हंड्रेड लीड शॉट्स। मीन्स इस पूरे वेजल में कितने लीड शॉट डाले गए हैं, हंड्रेड लीड शॉट डाले गए हैं। देखने में क्वेश्चन टफ लग रहा था बट ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। हमने इस क्वेश्चन में बस volume of water flows out equal to put कर देना है volume of number of lead shot. Next इसमें हमने फॉर्मूलाज पुट कर दिया, volume of water flow out, water कितना फ्लो आउट हुआ है पूरे कोन का वन फोर्थ, तो one fourth into volume of cone. और volume of one lead shot, lead shot sphere की फॉर्म में है तो स्फेयर का फॉर्मूला पुट कर देंगे और नंबर ऑफ लीड शॉट हमने एक्स लेट की है तो इसको एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो कैलकुलेशन करने पर हमारे पास नंबर ऑफ लीड शॉट आ जाएंगे हंड्रेड। तो exercise 13.2 का क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो जाता है। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। तो नेक्स्ट सेशन में स्टार्ट करते हैं इसी एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन।